है। जो बच्चे कहते हैं ना सर इसे नोट करें ना करें लिखा हुआ ही है, वो हर बार यही बोलते हैं कि सर इसके सवाल नहीं होंगे, हमारे बस की बात नहीं है, क्योंकि उसने पहले ही गलती कर दी कि ये मान लिया कि लिखा हुआ है। आप अभी से लिखोगे तो लिखने से क्या होगा, आपको चीजें माइंड में क्लिक करेगी, और क्लिक करेगा जब माइंड में तो आपको पता होगा, क्योंकि अभी सिर्फ ये बात खत्म नहीं हो, ये तो बैलेंस शीट भी अभी खत्म नहीं हुआ। बैलेंस शीट के नोट्स पे आते हैं हम। सर बैलेंस शीट में पहला नोट कौन सा है सर? शेयर कैपिटल का। चलिए सर आ जाइए, शेयर कैपिटल का नोट, इसको भी मिटा देते हैं। वैसे मैंने समझाने के लिए करा था कि अदर एसेट्स में चला गया, और एक एक करके समझेंगे। एकदम साफ साफ नोट करना है, नीट एंड क्लीन। काफी बच्चे काम करके भेजते हैं ना, इतना गंदा गंदा लिख देते हैं, क्या बोलूं मैं, और फिर बोलते हैं सर प्लीज चेक कर दो। ये नोट नंबर वन बनाने जा रहे हैं सर। किसका है note number one? Share capital. Share capital, ठीक है सर। कैसे बनेगा? सबसे पहले लिखोगे यहां पे authorise capital. Authorise capital, sir authorise capital के अंदर क्या क्या आएगा? इसके अंदर नीचे लिखा जो जाता है वो लिखा जाता है इक्विटी शेयर कैपिटल, और अगर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है तो वो सर कितने रुपए का ईच है, और नंबर लिखा जाता है। सर नंबर मतलब हजार शेयर है, दस हजार है, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। सेम कहानी यहीं पे रिपीट हो जानी है, सेम कहानी यहाँ पे भी रिपीट हो जानी है, ठीक है। और फाइनली ये अमाउंट इधर लिख देते हैं, और ऑथराइज कैपिटल का कोई काम नहीं है, सिर्फ इसको यहाँ पे ऐसे करके जस्ट टोटल करके छोड़ दो बस, और कोई काम नहीं है इसका, यही टोटल ही रहता है ये, इवन दो ये टोटल जाएगा भी नहीं कहीं। आगे पॉइंट पे जाएंगे हम, लिखेंगे इशूड, इशूड, आगे पॉइंट पे लिखेंगे हम issued and subscribe capital.
Sir issued and subscribe capital क्या करने वाले हैं सर इसमें? इसमें इक्विटी शेयर कैपिटल, इसमें प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, जो भी आपका ईच अमाउंट है, ईच अमाउंट और इनटू में जो भी एक नंबर है हमारा, लेस कर देते हैं सर यहां से अगर कोई कॉल्स इन एरियर है, और ऐड कर देते हैं यहां पे, होगा नहीं मैं बता रहा हूं, शेयर फोरफीचर। सर इनको अब टोटलिंग करेंगे, इसका टोटल यहां, इसका टोटल यहां, और ये साहब तो माइनस होगा और ये हमारा प्लस होगा। जो इसका टोटल निकल के आएगा, मान लेते हैं हमारा इसका टोटल आया पांच करोड़, ये पांच करोड़ रुपए यहां दिखाना है हमने, यानी इसका टोटल पीछे जाएगा, सीधी सी बात है। चलिए सर नोट नंबर टू, सबसे इंपॉर्टेंट इस चैप्टर की जान, नोट टू। बच्चा इसी चैप्टर को जो बोलता है ना सर थोड़ा कंफ्यूजन है, बस एक ही चैप्टर एक ही नोट उसके मुंह से निकलता है, सर बस नोट टू समझा दो। इसलिए मैंने नोट टू के ऊपर तीन चार सवाल अलग से बना रखे हैं आपको कराने के लिए, और नए वाले टेन ईयर में डाल भी दिए हैं। और इस पे से मजे की बात, सिर्फ नोट नंबर टू में से सात नंबर का सवाल आ गया था, बस नोट नंबर टू बना दो तुम। पिछली बार देखना मैंने पेपर सॉल्यूशन करके डाला हुआ है, जिनके पास टेन ईयर होगा तो उसमें बोला गया सिर्फ नोट टू बना दीजिए और कुछ मत बनाइए, और सात नंबर का सवाल पूछ लिया। हम नए वाला अभी इस वीक में आपको मार्केट में मिल जाएगा, वैसे आ चुका है मार्केट में, आने में थोड़ा सा होली वगैरह की छुट्टी है तो इसी हफ्ते आ जाएगा मार्केट में, मेरे पास तो आ चुका है नोट। अरे ये क्या लिख दिया मैंने, क्योंकि मैंने जितनी करेक्शन लगानी थी आपके टेन ईयर के अंदर लगा दी है, और ये हिंदी में भी बना रहे हैं, इस बार हिंदी का भी आ रहा है आप लोगों का ten year. Sir note number जिसका हिंदी में देना है हिंदी में देंगे, रिजर्व एंड सरप्लस, ध्यान रखिएगा नोट क्या है हमारा, रिजर्व एंड सरप्लस। थोड़ा नीचे कर देते हैं बच्चों को दिखेगा नहीं, थोड़ा नीचे कर देते हैं दिखेगा नहीं। सर सिलेबस में वैल्यूएशन एंड बैंकिंग कंपनी हटा दिया इस बार, बिल्कुल इस बार बैंकिंग कंपनी और नहीं है, जो अदर यूनिवर्सिटी के बच्चे हैं उनको मैं अलग से ये कराऊंगा और आपके फोल्डर में डाल दूंगा एक्स्ट्रा, जिसको करना होगा वो कर लेंगे।
हाँ, बच्चे कह रहे हैं सर डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी का क्या हुआ, आपने लिखा ही नहीं। बिल्कुल मैंने जानबूझ के छोड़ दिया यहाँ पे। डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी का क्या हुआ और डेफर्ड टैक्स एसेट्स क्या हुआ। डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी जाता है नॉन करंट लाइबिलिटी में और डेफर्ड टैक्स आता है आपका अदर में चला जाता है। इस पे हम डिस्कस करेंगे, एग्जाम में नहीं आएगा। जो मैं यहाँ पे लिखने वाला हूँ वही क्वेश्चन से रिलेटेड आएगा। डिस्कस जरूर कर लूंगा सभी का जो बच्चे बता रहे हैं। सर विजुअल नहीं है, अभी करा देते हैं विजुअल। और एक बच्चे ने तो क्या करा, Kartik sir issue of share complete करके final account, बिल्कुल आ सकते हो कार्तिक, कोई दिक्कत नहीं है। विजुअल नहीं है, चलिए थोड़ा नीचे कर देते हैं, आपको थोड़ा विजुअल हो जाएगा। चलिए ओके, सबसे इंपॉर्टेंट सबसे इंपॉर्टेंट नोट सबसे पहले क्या लिखेंगे sir? General reserve plus add new general reserve. ये जब प्रैक्टिकल करेंगे ना तो हमें समझ में आएगा। अभी फॉर्मेट भी मैं प्रैक्टिकल के हिसाब से बना रहा हूं। Capital redemption reserve, debenture redemption reserve, security premium, security premium. General reserve को मैं फ्री रिजर्व भी कह सकता हूं, ध्यान रहे, ठीक है। इसके बाद share option outstanding account, share option outstanding, इस बार पूछा गया था सवाल में ये शेयर ऑप्शन आउटस्टैंडिंग अकाउंट। इसके बाद रीवैल्यूएशन रिजर्व, इसके बाद रीवैल्यूएशन रिजर्व के बाद क्या हो सकता है, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व। मैं थोड़ा शॉर्ट ले लेता हूं, आ नहीं रहा रिजर्व। ये सारे रिजर्व के नाम लिख रहा हूं मैं, और सारा नहीं आएगा, इसमें से एक ही दो रिजर्व होता है मेनली, और नहीं होता ज्यादा। अब यहां पे लेंगे, मैं अलग मार्कर से लिख रहा हूं तो इंपॉर्टेंट होगा समझना। Last year profit, last year profit, इसमें ऐड करेंगे करंट ईयर प्रॉफिट, इसमें से माइनस करेंगे transfer transfer to general reserve, इसमें माइनस करेंगे डिविडेंड। और कुछ बच्चों ने अगर पुराना बुक होगा उनके पास तो एक पॉइंट और आता है डिविडेंड के अलावा सर, कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स, तो वो ना पूछें, वो कट चुका है हमारे सिलेबस से। किसी के पास पुरानी किताब होगी तो उसमें देखने को मिलेगा, लेकिन वो कट चुका है हमारे सिलेबस से, इस बात का ध्यान रखिएगा आप। इन सभी को माइनस प्लस करने के बाद फाइनली लिखेंगे यहाँ पे, तो आप समझ सकते हो इसके अंदर कुछ नई बातें हैं, और नई बातें तब तक नहीं समझ में आएंगी आपको जब तक प्रैक्टिकल नहीं कर लेते। तो ये तो हो गया सर किसका, ये हो गया हमारा फॉर्मेट रिजर्व एंड सरप्लस का। थोड़ा मैं सेपरेट कर देता हूं इसको ना। चलिए सर, चलिए विजुअल होना चाहिए, बाद में हम इसको स्मॉल कर देंगे। नोट नंबर टू के बाद नोट नंबर थ्री। पहले आप मुझे एक बात बता दीजिए, मुझे क्लियर मिल जाए क्लियरिटी तो हम आगे बढ़ जाएंगे। क्या बात बताना है सर? अभी रुकिए। एम सी क्यू में पूछा गया था शेयर ऑप्शन आउटस्टैंडिंग कहाँ जाएगा बताओ, बच्चा घूम के रह गया, ये क्या आ गया। तो आप बताइए सबसे पहले क्लियर है कि नोट नंबर वन की जानकारी देखनी है तो नोट नंबर वन में जाना है, अगर शेयर कैपिटल की जानकारी देखनी है, रिजर्व एंड सरप्लस की जानकारी देखनी है तो कहाँ जाना है, नोट नंबर टू पे जाना है। हर बच्चे को क्लियर है ये पॉइंट? जो मैं अभी तक करा रहा हूं समझ में आ रहा है तो हम आगे बढ़े, नहीं तो किसी को बाद में दिक्कत हो तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। सर टेन ईयर में आपके वाले में सेवन चैप्टर है जिसमें से दो चैप्टर नहीं आ रहे, क्लियर है? कार्तिक मैं बता दूं, आपने पुराने वाला लिया हो शायद, देख के बता देंगे। क्लियर है, ओके। चलिए सही बच्चे कह रहे हैं सर यहां तक क्लियर है, बस बढ़ते जाओ आप आगे। पर्टिकुलर अमाउंट आ जाइए अब। सर यहां पे इसके लिए नोट नहीं है, ये होता क्या है, ये होता क्या है इसको समझते हैं। शेयर वारंट, ये वारंट क्या है इसको समझेंगे, जिसके लिए नोट नहीं है उसको समझना तो जरूरी है ना। देखिए चलिए समझते हैं शेयर वारंट।
सर शेयर वारंट क्या होता है, इसके लिए आपको थोड़ी सी बातों को जानना पड़ेगा। हमारे शेयर्स के ऊपर, शेयर मार्केट के ऊपर, यानी शेयर्स के ऊपर दो लोगों का बेसिकली कंट्रोल होता है। यानी जो हमारे पास शेयर्स होता है ना कंपनी पे, इस पे दो लोगों का कंट्रोल होता है। किस किस का होता है? एक होता है कंपनी का, कंपनी एक्ट का, यानी एक कंपनी लॉ का कंट्रोल होता है, उसके अकॉर्डिंग हमें रूल फॉलो करना पड़ता है। दूसरा किसका? सुना है नाम? नाम सुना है? बिल्कुल, SEBI, security exchange board of India. और इन सभी का ये पता है कि बेसिकली इसके अंडर आता है हमारा एन एस ई, सुना है? इसके अंदर आता है बी एस ई, सुना है? Bombay stock exchange of India, national stock exchange of India, जिसे शेयर बाजार कहते हैं साधारण शब्दों में। तो शेयर बाजार में कैसे काम चलेगा कैसे नहीं चलेगा उसका फैसला करता है सेबी। और कंपनी एक्ट क्या फैसला करता है कि किस चीजों को क्या क्या रूल फॉलो करना है। यानी अगर आप कंपनी बनाओगे ना तो आपको दोनों की बातें माननी पड़ेगी, इनकम टैक्स की भी माननी पड़ती है, लेकिन अभी फिलहाल दो की बात करते हैं। तो हम पुरानी बात करें ना, बहुत पुरानी बात करें, जैसे उन्नीस सौ नाइंटीज़, उन्नीस सौ नब्बे की बात करते हैं, तो उन्नीस सौ नब्बे में ना, बहुत पुरानी बात कर रहा हूं मैं ये, आपको याद होगा एक मूवी भी थी, कौन सी मूवी आई थी, हर्षद मेहता के ऊपर आया था, मैं नाम भूल गया, हर्षद मेहता के ऊपर कोई मूवी आया था अभी, और दो तीन मूवी बन चुकी है। हर्षद मेहता जिसने कि अभी तक का उस जमाने में सबसे बड़ा जो आ, उसे क्राइम बोला जाता है, जब हमारे देश का प्रधानमंत्री कांग्रेस का नरसिम्हा राव हुआ करते थे, वो प्रधानमंत्री थे, तो उस टाइम पे थे, तो उसने बहुत बड़ा घोटाला किया था। और इतना बड़ा घोटाला मतलब स्कैम कह लो। होता क्या था उस टाइम पे शेयर, आपने अगर देखा हो मूवी में स्कैम नाइनटीन नाइंटी टू बता भी दिया बच्चों ने, उसको आपने देखा है तो मेरा काम आसान हो गया उस फिल्म को देख के। तो उसके अंदर क्या था, शेयर पता है कैसे बेचते थे, बोली लगाई जाती थी, जिस जिस बच्चों ने देखा है, एक ऐसा पर्चा होता था, एक पर्चा था और उस पर्चे पे नाम लिखवाया करते थे डायरी में, किसको लेना है, रिलायंस का शेयर, रिलायंस का शेयर, रिलायंस का शेयर, रिलायंस का शेयर, वो लिख दिया करते थे। अगर आपको शेयर खरीदना है ना तो आपको पहले वहां पे ऑर्डर देना पड़ता था फिजिकली जाके पर्चे में, फिजिकली जाके पर्चे में। उसके बाद यानी आपको शेयर अगर उन्नीस सौ नब्बे में खरीदना था ना आपको शेयर, तो आपके पास कहानी क्या था सर, उन्नीस सौ नब्बे में आपको अगर शेयर खरीदना है, if you want to buy, अगर आप खरीदना चाहते हो तो आपको फिजिकल शेयर खरीदना होगा, और उसके लिए सबसे पहले आपको सेबी की परमिशन लेनी होगी और कंपनी एक्ट आपको फॉर्म देगा एक, एक फॉर्म देगा, इस फॉर्म के अंदर भर के देगा, बेचने वाला भी और खरीदने वाला भी दोनों सिग्नेचर करेगा, क्योंकि बेचने वाला कंपनी नहीं होगा, बेचने वाला शेयर होल्डर होगा। तो शेयर होल्डर, जैसे मैंने शेयर खरीदा, मैं बेचना चाहता हूं, तो शेयर होल्डर भी साइन करेगा और जो से शेयर खरीदना है वो भी साइन करेगा। दोनों साइन करके ये वाला जो फॉर्म दिख रहा है ना आपको, ये जो दोनों साइन करके पता है क्या करेंगे, इस फॉर्म को जमा करा देते थे वो जाके कंपनी के पास, और कंपनी बोलते थे भैया रुक जाओ, इतनी जल्दबाजी क्या है, हम दो से तीन महीने में आपको आराम से बता देंगे और आपके नाम पे शेयर को चढ़ा दिया जाएगा। कंपनी के पास एक आर ओ एम हुआ करता था, अगर कंपनी लॉ पढ़ाओ तो वहां पे आता था रजिस्टर्ड ऑफ मेंबर, और एग्जाम में इंपॉर्टेंट भी था। कंपनी के पास आर ओ एम हुआ करता था। मान लेते हैं ये ए है और बी को खरीदना है, पहले ए का नाम लिखा हुआ है इस रजिस्टर में, तो आपका बी भाई तेरा शेयर तब तक नहीं हो सकता था बी का जब तक कंपनी क्या नहीं करती, कंपनी को एक काम करना पड़ता, क्या करना पड़ता, यहां से इसका नाम मिटा देता और यहां पे किसका नाम लिख देता, बी का, तब जाके बी इस शेयर का मालिक बनता था। और इस प्रोसेस के अंदर, नाम को चढ़ाने के प्रोसेस के अंदर क्या था, दो से तीन महीने का वक्त लग जाया करता था। और अगर मान लेते हैं कि ए का शेयर खो भी गया, ए लेके चल रहा है शेयर खो गया रास्ते में, अब बी को मिल गया शेयर, बी सोच रहा है कि इस शेयर को मैं बेच दूं, तो not possible कि बी बेच पाए, उसको बेच ही नहीं पाता, क्योंकि उस पर तो नाम किसका है, ए का है, और उससे बोलेंगे तू कौन है, तो वो बी, तब तो आधार कार्ड भी नहीं था, तब तो क्या था, सिर्फ इतने आईडी प्रूफ भी नहीं लगा करते थे, तो भैया नहीं बिक सकता था। ए के सारे सिग्नेचर वगैरह सब कुछ चेक किए जाते थे तब जाके बिकता, तो not possible, ऐसा पॉसिबल ही नहीं था, फोर्ज का केस नहीं होता था ऐसा। लेकिन बहुत लोग फ्रॉड कर लेते हैं, उसकी बात अलग है। अब जब कंपनी को हुआ क्या, अब कंपनी एक्ट और सेबी ने डिसाइड किया कि भैया हम अगर किसी ऐसे व्यक्ति को बोलें कि कंपनी के अंदर, क्योंकि जितना पैसा आप कंपनी के मार्केट के अंदर लगाओगे अपनी सेविंग को बचाओगे। देखो दो चीजों से इकोनॉमिक चलती है, आपके सेविंग से चलती है इकोनॉमिक। जितना ज्यादा आप सेविंग करोगे ना, हमें अमेरिका को भी पीछे छोड़ देंगे अगर हमने सेविंग करना, खर्च करना कम कर दिया, सेविंग करना ज्यादा कर दिया तो। कैसे सर? दोनों बैलेंस होना चाहिए, क्योंकि जैसे आप सेविंग करोगे, आप पैसे शेयर मार्केट में लगाओगे अपने डबल करने के लिए, तो आप कंज्यूम कम करोगे, जो हमारा इंपोर्ट होता है वो कंजम्पशन कम हो जाएगा। और जैसे कंपनी को मिलेगा ना, तो कंपनी के पास जब ढेर सारा पैसा आएगा ना, तो कंपनी इसको स्पेंड कर सकती है, एक्सपोर्ट कर सकती है, नए नए टेक्नोलॉजी से इंपोर्ट कर सकती है। तो ये पूरा सर्कल चलता है हमारे इकोनॉमिक का, ठीक है ना। तो अब सेबी बोलती थी यार हम उन लोगों से पैसे नहीं ले पाते हैं जिनके पास दस दिन के लिए पैसे हैं, जिनके पास बीस दिन के लिए पैसे हैं। मैंने बोला मोहन भाई तू लगा दे मेरी कंपनी के अंदर शेयर में पैसा। मोहन ने बोला मैं लगा दूंगा, डबल हो जाएगा। मैंने बोला हाँ डबल हो जाएगा। और मोहन को मान लो एक लाख रुपए मेरी कंपनी में लगाना है और उसके डबल हो जाएंगे, लेकिन उसको पैसे पता है कब मिलेंगे ना ना ना, बेचते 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 उसको तीन महीने का ये प्रोसीजर फॉलो करना पड़ सकता है। तो मोहन मेरी कंपनी में पैसे ही नहीं लगाता, अगर उसे एक हफ्ते बाद पैसे चाहिए हो तो नहीं लगाएगा कभी भी।
इसी को देखते हुए सेबी ने बोला कि कुछ ऐसा शेयर लाओ, कुछ ऐसा शेयर लाओ जिसके ऊपर नाम ही ना हो, सिर्फ लिख दें कि रुपीस दस हजार रुपए का शेयर है, बस ये लिख दें, इसके ऊपर नेम क्या हो, हो ही ना, उसे क्या बोला गया, शेयर वारंट बोला गया। तो यानी सर शेयर वारंट का मतलब जिसके ऊपर नाम नहीं लिखा। अब जिसके ऊपर नाम ही नहीं लिखना तो मैं आपको दे दूंगा तो बिक जाएगा ये, आपको टेंशन ही नहीं है कि मेरे नाम पे चढ़े। और ये शेयर अगर आपका खो गया तो जिसके पास गया वैसा एकदम नोट के तरीके से काम करता था। आप लोगों ने देखा नहीं होगा शेयर वारंट, मैं दिखा देता हूं एक बार, आप गूगल कर, करोगे तो दिख जाएगा। देखते हैं अगर मुझे मिल पाए तो शेयर वारंट, शेयर वारंट ये देखिए, इसके ऊपर आप ध्यान से देखेंगे ना तो नाम लिखा हुआ ही नहीं है शेयर वारंट पे। ये फॉर्मेट है, क्लियर नहीं है, ये इतना क्लियर नहीं दिख रहा भाई, क्या करें, पता नहीं क्या क्या खुल गया, छोड़ो हटाओ, इधर उधर ले जाता है वेबसाइट तो आजकल। तो आप देखेंगे ना गूगल पे, आप देखना शेयर सर्टिफिकेट ढूंढना और शेयर वारंट ढूंढना, तो शेयर वारंट पे नाम नहीं लिखा होगा और शेयर सर्टिफिकेट पे नाम लिखा होगा। तो मुद्दे की बात सर, यहां पे देखिए आप, शेयर कैपिटल में वही कैपिटल रखा गया जिसके ऊपर नाम लिखा गया था, और शेयर वारंट में वो वाला कैपिटल रखा गया जिसके ऊपर नाम नहीं लिखा गया था। पार्ट तो शेयर कैपिटल का ही है, ये पार्ट किसका है हमारा, शेयर कैपिटल का। सर इतनी सारी बातें आपने बता दी इस पे, तो एग्जाम में बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं बोलूंगा नो इंपॉर्टेंट, नहीं आएगा आपके क्वेश्चन में ये, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि शेयर वारंट होता क्या है। तो मैंने कहा मैं सारी बातों को डिस्कस करूंगा, चाहे एग्जाम से रिलेटेड है नहीं है, मैं बता जरूर दूंगा, तो इसको आपको याद ही नहीं रखना कि शेयर वारंट क्वेश्चन में कैसे देगा, वो नहीं दिया होता कभी भी क्वेश्चन के अंदर, ना ही देगा। चलिए सर, शेयर वारंट यानी तीन पॉइंट पर बढ़ चुके हैं। Share pending on application allotment, इसको भी समझ लेते हैं क्या होता है सर। ये देखिए लिखा क्या है, share application pending on allotment. आप देखिए समझिएगा, एक X Y Z limited company है, ठीक है, और इसने क्या करा, शेयर इशू किए। जैसे ही इसने शेयर इशू किए, पब्लिक ने क्या करे, इसको पैसे दे दिए, लेकिन पब्लिक को ये शेयर कैपिटल नहीं दे रहा, तो इसका मतलब पब्लिक का पैसा जो है वो कंपनी के पास पड़ा हुआ है। तो कंपनी के लिए क्या है, लाइबिलिटी, क्योंकि शेयर कैपिटल में तो तभी जा सकता है जब कंपनी इसको शेयर का सर्टिफिकेट शेयर कैपिटल दे दे। बस कंपनी ने पैसा रिसीव करा, बोला एक डेढ़ हफ्ते में देंगे, तो एक डेढ़ हफ्ते तक कहां दिखाओगे उसे? तो उसको क्या करते हैं हम नॉर्मली दिखा देते हैं शेयर एप्लीकेशन का पैसा आ गया, पेंडिंग अलॉटमेंट का मतलब अभी उसको देना बाकी है। जैसे ही हम दे देंगे तो यहां से घट जाएगा और वो कहां पहुंच जाएगा पता है? शेयर कैपिटल में। कहां पहुंच जाएगा? शेयर कैपिटल में। मतलब सर अगर शेयर एप्लीकेशन पेंडिंग अलॉटमेंट यहां पे पांच सौ करोड़ है और अगर हमने इशू कर दिया तो ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा और क्या बन जाएगा ये, यानी यहां से पैसा यहां शिफ्ट हो जाएगा। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से नो इंपॉर्टेंट, नो इंपॉर्टेंट, इस पे कोई पॉइंट नहीं पूछा जाएगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चलिए सर अब आ जाते हैं नॉन करंट में, long term borrowing, note number तीन है। आ जाइए long term borrowing, note number three, long term borrowing. Sir long term borrowing में क्या आता है? नंबर वन डिबेंचर, अब छोटे छोटे नोट है। नंबर दो बैंक लोन, बस यही चीजें सर। नंबर दो बैंक लोन, बस इतनी चीजें, बिल्कुल जी बस। नोट नंबर थ्री किसके लिए था sir? Other, other long term. Note number three के बाद note number four, note number four other long term, other long term क्या क्या आएगा सर इसमें? इसमें आएगा नंबर वन ट्रेड पेबल, एक ना पब्लिक डिपॉजिट होता है वो भी यहीं आ जाएगा अगर लॉन्ग टर्म हुआ तो। इसमें सर बस बात खत्म, ट्रेड पेबल और कुछ नहीं, बस एक ही पॉइंट। और एग्जाम के लिए नो इंपॉर्टेंट। अब नो इंपॉर्टेंट का मतलब ऐसा भूल मत जाना, ये चीजें मैं नो इंपॉर्टेंट कह रहा हूं लेकिन एम सी क्यू के लिए इंपॉर्टेंट है, ये एम सी क्यू में पूछा जा सकता है आपका, ठीक है ना। तो एम सी क्यू पिछली बार आए हुए हैं, आप देखोगे पिछला पेपर सॉल्व करोगे ना तो मेरे ख्याल प्रोग्राम में थे, final account का भी एम सी क्यू था, कम से कम बीस नंबर का प्रोग्राम में एम सी क्यू था, और ऑनर्स का जब पेपर देखा था उसमें तीस से पैंतीस नंबर का एम सी क्यू आया हुआ था। और एम सी क्यू ऐसा नहीं कि बस बता दो, हाँ कोई भी लगा दोगे, सारे एकदम डेप्थ में पूछे गए थे, इसलिए मैं डिटेल में लेके चल रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है ना। तो आप बिल्कुल भी घबराए ना कि सर जल्दी जल्दी बता दो बस। नोट नंबर पांच, नोट नंबर पांच, लॉन्ग टर्म प्रोविजन। सर क्या क्या आएगा लॉन्ग टर्म प्रोविजन में? Number one, employee provident fund, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं, यहां आएगा नहीं, ई पी एफ लिख देता हूं, समझ में आ ही जाएगा। ई पी एफ, ना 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 ना, इसमें ई पी एफ नहीं आएगा, इसमें ई पी एफ नहीं आएगा सर, ई पी एफ ऊपर वाले में आएगा, ई पी एफ ऊपर वाले में आएगा। Provision for depreciation, provision for tax, बस ये पॉइंट आएगा इसमें, इससे ज्यादा नहीं होगा। चलिए note number six, note number six, short term borrowing, borrowing. Sir क्या क्या आएगा शॉर्ट टर्म बोरोइंग में? शॉर्ट टर्म बोरोइंग में बैंक ओवरड्राफ्ट, बैंक ओवरड्राफ्ट के बाद और क्या आएगा sir? Bank overdraft, cash credit. Sir cash credit ये होता क्या है, जब क्वेश्चन में आएगा तो डिस्कस करेंगे हम, समझेंगे जब क्वेश्चन में आएगा तो। सर नोट नंबर सिक्स के बाद आ जाइए, इसको थोड़ा मैं छोटा कर देता हूँ, समझ में तो आ ही गया है, बाकी नोटिंग के लिए, ताकि मैं एक पेज पे दूं तो एक पेज पे आप सब नोट कर लें। थोड़ा छोटा कर दिया मैंने बस, और कुछ नहीं। चलिए sir, note number note number छह के बाद सात। सर सातवां नोट किसका था? Trade payable.
सर ट्रेड पेबल में क्या आएगा? ट्रेड पेबल में creditor, bills payable, bills payable, बस दो चीजें। और क्या है? नोट नंबर आठ, other current liability, other current liability क्या क्या आएगा? Number one calls in advance, important है ये। नंबर दो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस लिखा है मैंने तो एक्सपेंस में सब कुछ आ गया, इंटरेस्ट विंटरेस्ट सब आ गया। नंबर तीन एडवांस इनकम। नंबर चार अनक्लेम्ड डिविडेंड। नंबर पांच डिबेंचर। नंबर छह बैंक लोन। ठीक है सर, बस इतना लिख देते हैं। लेकिन एक सवाल बच्चों के मन में आएगा और ये एग्जामिनर ने पूछा भी था, यही सवाल पे एग्जामिनर ने पूछा भी था सर। सर बोला कि भैया डिबेंचर कहाँ आएगा बताओ। तो सर बच्चे बोले डिबेंचर तो आपने यहां लिखवाया है, तो यहां क्या कर रहा है डिबेंचर, है ना। समझते हैं, मान लीजिए ये आपके पास एक लाइन है, फर्स्ट ईयर, ये सेकेंड ईयर है, ये थर्ड ईयर है और ये मान लेते हैं फोर्थ ईयर है। मैंने चार साल लिख दिए आपके सामने, समझ लीजिए आप, काम की चीजें हैं। अब देखिए, अगर डिबेंचर को मुझे लौटाना चार साल बाद है, चौथे साल लौटाना है, मैंने रुपीस एक लाख रुपए का डिबेंचर मैंने इशू किया है, या फिर सपोज करो मैंने क्या लिया है सर, बैंक लोन, और मुझे लौटाना कब है सर, चौथे साल में लेना है। तो मेरा जो डिबेंचर है डिबेंचर है एक लाख का, लौटाना कब है सर? चौथे साल में। आप एक बात बताइए मुझे, क्या आपको पता है कोई भी चीजें शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म किस पे डिपेंड करता है? क्योंकि इसमें यही फर्क है कि ये शॉर्ट टर्म के अंदर आ गया और ये लॉन्ग टर्म के अंदर पहुंचा हुआ है। तो शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म कैसे डिफाइन होता है? अगर पेमेंट एक साल के अंदर कर देंगे तो शॉर्ट टर्म हो जाएगा, अगर पेमेंट एक साल के बाद करेंगे तो लॉन्ग टर्म हो जाएगा, डिफाइन हो जाएगा। अभी मैंने डिबेंचर लिया सर, अगर आपने अभी डिबेंचर लिया हुआ है तो बहुत सीधी सी बात है, जो अभी आपने डिबेंचर लिया, ये डिबेंचर का पेमेंट कब होगा बता दीजिए आप, ये डिबेंचर का पेमेंट कब होगा? ये डिबेंचर का पेमेंट चार साल बाद, तो that is अभी ये है लॉन्ग टर्म। अब दूसरे साल में जब पहुंचेंगे तो पेमेंट कब होगा? दो साल, मतलब तीसरे साल में, तो अभी भी क्या है। लेकिन सर जब हम इसको लेके जाएंगे आगे तीसरे साल में, तो अभी भी पेमेंट एक साल के बाद करना है, अभी भी क्या रहेगा? Long term. लेकिन जैसे ही हम जाएंगे इसको कब लेके सर? चौथे साल में, तो अब पेमेंट कब करना है सर? इसी साल करना है। अब इसका नेचर बदल जाएगा सर, क्या बोल रहे हो सर? इसका नेचर बदल जाएगा, ये अब हो जाएगा शॉर्ट टर्म। ये क्या हो जाएगा हमारा? शॉर्ट टर्म हो जाएगा। समझ पा रहे हो बात आप? इसी शॉर्ट टर्म को हम डिबेंचर को इसलिए बोलते हैं मैच्योर डिबेंचर। मैच्योर डिबेंचर अगर बोला जाए मैच्योर डिबेंचर कहां जाएगा, तो जवाब मैच्योर डिबेंचर का मतलब उसी साल पेमेंट करना है, तो ये किसका पार्ट माना जाएगा? Short term. ये वाला जो डिबेंचर है ये जाएगा अदर करंट लाइबिलिटी में, और ये वाला डिबेंचर चला जाएगा नॉन करंट लाइबिलिटी के लॉन्ग टर्म बोरोइंग में। समझ में आई बात आपको कि फर्क बस टेन्योर का है, तो इसलिए मैंने यहां पे लिखा हुआ है। पहले बताइए यहां तक समझ में आया ये डिबेंचर वाला पॉइंट? सवाल में पूछा जाएगा ये डिबेंचर, क्लियर है यहां तक? ट्रेड पेबल बच्चे कह रहे हैं दो बार लिख दिया, बिल्कुल हाँ, एक यहां भी ट्रेड पेबल लिखा सर और एक यहां भी ट्रेड पेबल लिखा। ये एक साल अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी का कोई डिफाइन नहीं है, मैंने कहा not important, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपने उधार माल खरीदा और उधार माल खरीदने के बाद बोलो भैया मैं पेमेंट ना दो साल के बाद दे दूंगा, तब तो वो चला जाएगा इस क्रेडिटर के अंदर। ट्रेड पेबल का मतलब होता है क्रेडिटर, तब तो यहां चले जाएगा। लेकिन अगर आपने सामान खरीदा और खरीदने के बाद आप बोलोगे मैं छह महीने में पेमेंट दूंगा, तब आ जाएगा वो इस वाले क्रेडिटर के अंदर। तो दोनों ट्रेड पेबल है क्रेडिटर, एक साल के बाद का पेमेंट लॉन्ग टर्म में पहुंच गया और एक साल के कम का शॉर्ट टर्म में पहुंच गया। बच्चे कह रहे हैं डिबेंचर फिर से बता दो, बिल्कुल। अब देखो अब हमें इस डिबेंचर का पैसा कब देना है? इसका पैसा पैसा देना है, कर्जा लिया है ना, कब? एक दो तीन साल के बाद, आफ्टर थ्री ईयर। तो सर ये कर्जा मेरे पास तीन सालों तक रहेगा, तो लॉन्ग टर्म है। अगेन इस कर्जे को अगर हम लेके चले, अगर मैं यहां पे हूं और मैं पूछूं बताओ देना कब है, तो बोलोगे दो साल बाद, तो अगेन लॉन्ग टर्म है। अगर मैं यहां पे हूं तो देना कब है, एक साल के बाद, तो अगेन लॉन्ग टर्म है। लेकिन अगर मैं यहां पे आ जाऊं तो मैं एक साल बाद नहीं दूंगा, मैंने तीन तीन साल लिख दिया इसमें, वो बाय डिफॉल्ट आ गया, उसकी चिंता मत करो, यहां पे लिख देते हैं। ये देना है हमें दो साल के बाद, और ये देना है हमें एक साल के बाद, और ये कब देना है सर, ये इसी साल देना है। तो भैया इसी साल देना है, this year देना है। तो सर जब इसी साल देना है, कोई भी पैसा कर्जा ले रखा है वो पीछे से भले ही लॉन्ग टर्म हो और इस साल इसी साल पेमेंट करना है, तो मतलब वो पहले लॉन्ग टर्म रहा उससे मतलब नहीं है, अब पेमेंट तो इस साल होगा ना, that is mature debenture. और उसको अब जिस साल पेमेंट होगा उस साल कहां शो करेंगे, करंट लाइबिलिटी के अंदर, और वो भी अदर करंट लाइबिलिटी का पार्ट माना जाएगा। पहले बातों को समझिए आप। सर कॉल्स इन एडवांस क्यों नहीं लिखा है शेयर कैपिटल में? कॉल्स इन एडवांस क्या होता है मैं बता देता हूं। कॉल्स इन एडवांस का मतलब होता है, अब एक एक करके पढ़ ही देता हूं, हाँ वो मैंने पढ़ा भी नहीं। देखिए कॉल्स इन एडवांस का मतलब होता है शेयर होल्डर से एडवांस में पैसा ले लेना। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको शेयर देंगे ही, कंपनी का मतलब कंपनी का मन करेगा तो देंगे या तो नहीं देंगे। इसलिए जब हम शेयर होल्डर से एडवांस में पैसे ले लेते हैं ना, तो हमें उसके ऊपर ब्याज भी देना पड़ता है, जिसे बोला जाता है कॉल्स इन एडवांस पे आपको इंटरेस्ट देना है। तो कॉल्स इन एडवांस हमारे लिए करंट लाइबिलिटी का पार्ट होता है, ना कि शेयर कैपिटल का। एरियर हमारा शेयर कैपिटल का पार्ट होता है, ठीक है, याद रखिएगा। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस में सारा ही आ जाएगा। एडवांस इनकम, आपसे अगर मैं फीस एडवांस में मैं पढ़ा रहा हूं, अभी तो मैंने आपका सिलेबस नहीं पूरा करवाया, आपसे फीस मैंने ले लिया है पहले ही एडवांस में, तो मेरे लिए लाइबिलिटी साइड में दिखाऊंगा मैं अपने बैलेंस शीट के। इसके बाद अनक्लेम्ड डिविडेंड, ऐसा डिविडेंड मैंने इस बार डिविडेंड बांट दिया, A B C D dividend मैंने बांट दिया चारों को। अब भाई इसके अंदर ए को भी मैंने बुलाया, आजा भाई ले जा, बी को भी दे दिया, सी को भी दे दिया, डी को मैं ढूंढता रह गया, कहाँ है भाई कहाँ है भाई कहाँ है, वो मिला ही नहीं, तो वो डिविडेंड हो गया अनक्लेम, मतलब डी मांगने ही नहीं आए, तो आज नहीं तो कल आएगा ना वो, तो उसको देना पड़ेगा। That's why इसे लाइबिलिटी में लिख देते हैं अनक्लेम डिविडेंड। और डिबेंचर और बैंक लोन का तो मैंने सेम सिनेरियो बता ही दिया। चलिए सर अगला नोट हमारा एसेट्स का बनता है। सर कौन सा नोट बनता है सर एसेट्स का? एसेट्स का नोट बनता है, नोट बनता है कहां गया, नोट नंबर सॉरी लाइबिलिटी का नोट नंबर नौ, शॉर्ट टर्म प्रोविजन, इसी के नीचे लेके चलते हैं, short term provision, note number nine.
Short term provision. Sir short term provision में क्या है? Point number one, provision for tax. Point number दो पर डिविडेंड, डिविडेंड। पॉइंट नंबर दो डिविडेंड। ये दो बातें आएंगी यहां पे बस। वैसे प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन भी आ सकता है, लेकिन वो हम डिस्कस करेंगे जब आएगा। तो हमने लाइबिलिटी साइड के सारे के सारे नोट को हमने कवर कर लिया है। तो आप मुझे बताइए सबसे पहले नोट में कितने बच्चों को डाउट है? पहले तो हमें इसे समझना ही पड़ेगा और अगली क्लास में नोट के बाद हम क्वेश्चन कर पाएंगे, क्योंकि अभी पी एंड एल का भी नोट पेंडिंग है। तो मैं आपके अगली क्लास में, आज तो मैं लिख के बता रहा हूँ, अगली क्लास में शायद मैं लाइबिलिटी वाला एसेट्स वाले नोट को ना मैं आ, मतलब प्रिंट करके, जैसे कि मैं बताना चाहता हूँ मैं अगली क्लास में क्या करूँगा, जैसे ये है, क्योंकि आपको बस अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना था जो कि आपका हो गया है। अरे अगर मैं चाहता तो इतना वक्त नहीं खराब करता और मैं सीधा बता देता, लो जी लो बैलेंस शीट हो गया और ये टोटल, और मैं यहां से बताता जाता, लेकिन उसमें मजा नहीं आता, आप बस देखते और फिर कोई फायदा नहीं था। अब यहाँ पे देखेंगे सब चीज मैं बता चुका हूं, जैसे कि शेयर होल्डर फंड बता दिया, शेयर कैपिटल बता दिया, रिजर्व एंड सरप्लस बता दिया, money receive against share warrant बता दिया, शेयर एप्लीकेशन पेंडिंग बता दिया, नॉन करंट लाइबिलिटी के अंदर क्या बता दिया sir, short term borrowing, deferred tax, ये क्वेश्चन मार्क है, बच्चे पूछ रहे थे मेरे को पता है, लेकिन अभी हम नहीं करा रहे इसको। अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी बता दिया, लॉन्ग टर्म प्रोविजन बता दिया, करंट लाइबिलिटी बता दिया, शॉर्ट टर्म बोरोइंग बता दिया, ट्रेड पेबल बता दिया, अदर करंट लाइबिलिटी, और ये यानी ये सारा पॉइंट हमारा लगभग हो चुका है। अब ये भी हमने फॉर्मेट लिख लिया, लेकिन इसके नोट पे अभी हमने काम नहीं किया। तो अगली क्लास के अंदर, क्योंकि काफी सारे नए बच्चे हैं शायद उनको हैबिट ना हो, तो नेक्स्ट क्लास में इसके नोट को भी खत्म करेंगे और साथ के साथ पी एंड एल को भी। तो इसके नोट को मैं लिख लिख के ना दिखा के मैं ऐसा ही लिखा हुआ दिखा दूंगा और मैं समझा दूंगा, जिससे कि हमारा थोड़ा सा टाइम बचेगा। क्लियर है? मुझे अनम्यूट कर दो, अनम्यूट कर दो सर। न्यू वाले टेन ईयर आए आ गया, बिल्कुल न्यू वाला टेन ईयर ना मार्केट में अभी दुकानदार पे नहीं मिलेगा, बाकी प्रिंट वगैरह हो चुका है। होली की छुट्टी है, होली का वेडनेसडे, फ्राइडे आपको मिल जाएगा, होपफुली आपको फ्राइडे, और मैं लिंक ही प्रोवाइड कर दूंगा सभी बच्चों को जो ले सकते हैं।
आ, मैंने जो दो हज़ार बाईस का क्वेश्चन पेपर है, मैंने जो है दो हज़ार बाईस का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करके सभी में आता है। अब देखो काफी बच्चे परेशान हो रहे हैं कि टेन ईयर, देखो टेन ईयर के अंदर क्या है, बेसिकली जिसने अभी रिसेंटली खरीदा है उसमें कोई बुराई नहीं है। जो नए वाले जो टेन ईयर आ रहे हैं उसके अंदर मैंने कुछ थोड़े से क्वेश्चन ऐड और करके नए प्रिंट करवा दिए हैं और क्वेश्चन को थोड़ा सिस्टमेटिक करवा दिया है ताकि आप उसको जब करो तो दिक्कत ना हो। पुराने जिन्होंने खरीद लिए हैं, जिनके पास अभी है स्टिल टेन ईयर, उसके अंदर भी वो सारे क्वेश्चंस मिलेंगे, लेकिन वो आगे पीछे मिलेंगे, बस थोड़ा मैनेज करना होगा और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस इसके अंदर एक आध क्वेश्चन मैंने ऐड ऑन करा दिया, जैसे कि शॉप का करा दिया है मैंने, तो वो चीजें मैं आपको अलग से जिन बच्चों के पास नहीं है ना और नए वाले टेन ईयर में नहीं है, उनका मैं आप सभी को मटेरियल प्रोवाइड करवा दूंगा, इसकी चिंता मत करो। सर नेम क्या है टेन ईयर? देखिए नेम तो सभी को पता ही है, आपने थर्ड सेमेस्टर में भी पढ़ा होगा। शिवदास का टेन ईयर आता है मार्केट के अंदर bcom के लिए बेसिकली, जिसके अंदर पास्ट ईयर के पेपर होते हैं, सभी को पता है लगभग लगभग। क्लास नोट रोजाना अपलोड होगा, हर रोज अपलोड करते हैं, उसमें कोई चिंता की बात है ही नहीं।